Welcome to my channel learn with study. दोस्तों आज मैं आपको एक सिंपल tricks के बारे में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप किसी भी एनी नंबर से 11 के मल्टीप्लाई को कैसे दो सेकंड में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप ओरली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। किसी भी एनी नंबर, कितना भी बड़ा नंबर हो, उसको 11 से मल्टीप्लाई बहुत ही दो से थ्री सेकेंड के अंदर आसानी से कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज लाइक करें मेरे वीडियो को, कमेंट्स करें और साथ ही साथ शेयर करना ना भूलें। और सब्सक्राइब तो चैनल, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे, क्योंकि मैं आपको ऐसे ही सिंपल tricks वगैरह लाते रहूंगा ताकि आपको एग्जाम, competitive exam में आसानी से क्वालिफाई कर सकें और दूसरों के मुकाबले आप फास्ट calculation कर सकें। तो देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कि how to multiply any number with 11 in just two second. Two second का मतलब क्या है, देखो मैं आपको बताने जा रहा हूं। जैसे यहाँ पे मैंने कुछ नंबर्स लिया है, रैंडमली नंबर लिया, आप कोई भी नंबर लेके उसको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। जैसे 11 में 11 की मल्टीप्लाई करनी है तो हम कैसे करेंगे, देखो सिंपल लॉजिक क्या है, इसके लिए लॉजिक क्या है, मैं लॉजिक समझा रहा हूं। लॉजिक के बाद आप आसानी से कर सकते हैं। जैसे देखो इसको जो यूनिट डिजिट है उसको जो मतलब लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करेंगे, लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करेंगे, जो यूनिट डिजिट है उसको सेम एज it मतलब लिख देंगे, जो है वही लिख देंगे। उसके बाद जो नंबर है इन दोनों का ऐड कर देंगे। देखो अब ऐड कैसे करते हैं, देखो इन दोनों को ऐड कर दिया, वन वन कितना हो गया टू, और लास्ट वाला जो डिजिट है उसको एज it क्या लिख दिए, लिख दिए ये वन जो है वही, यानी वन टू वन हो गया, ठीक है। अब जैसे देखो इसमें देखो हमने क्या बोला था, इसको ऐसे ही लिख देते हैं वन। अब देखो इन दोनों को ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री। अब ये देखो इन, अब फिर इसके लिए देखो अब इसकी बारी आएगी तो इनको ऐड करेंगे तो वन टू कितना हो गया थ्री, और इसको लास्ट वाले को क्या हम एज it लिख देते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो इसका मल्टीप्लाई करना हो तो इसको हम क्या लिख देंगे वन सेम। देखो अब इन दोनों का ऐड करेंगे, इन दोनों का ऐड करेंगे कितना हो गया फोर। अब इसके नेक्स्ट के लिखने के लिए इन दोनों का ऐड करेंगे कितना हो गया सिक्स। अब देखो नेक्स्ट इसके इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो गया फोर, ठीक है। देखो इनको ऐड किया तो फोर। अब लास्ट वाला को हम क्या लिख देते हैं, एज it लिख देते हैं। अब देखो इस तरह से हमारा आंसर इसका कितना हो गया वन टू वन, इसका आंसर कितना हो गया वन थ्री थ्री वन। देखो कितना आसानी से one four six four one, कोई मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं। देखो इसको हमने क्या लिख दिया फाइव, ठीक है, फाइव एंड फोर कितना हो गया नाइन, इन दोनों को ऐड कर दिया कितना हो गया सेवन, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड कर देंगे कितना हो गया फाइव, अब इन दोनों को ऐड कर दिया कितना हो गया थ्री, और लास्ट वाले को हम क्या एज it लिख देते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो इसको मल्टीप्लाई करना हो, देखो नाइन, इसको यूनिट डिजिट को एज it लिख देते हैं। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइन एट ऐड करेंगे तो कितना होगा सेवनटीन। जो वन होगा क्या होगा वो कैरी होगा, कैरी नेक्स्ट वाले नंबर में क्या होता है, देखो कैरी जो होगा नेक्स्ट वाले नंबर में ऐड होगा। जैसे देखो अब इसके बाद हम क्या लिखेंगे eight plus three eleven, eleven तो है, ठीक है, वन कैरी भी है ना इसका, जो एट नौ सेवनटीन हुआ था सेवन लिखे थे वन कैरी, यानी एट तीन आठ तीन ग्यारह और एक कैरी कर देंगे तो कितना हो गया? ट्वेल्व हो गया, यानी टू लिख दिए, वन कैरी फिर हो गया, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, थ्री और टू ऐड करेंगे, ऐड करना है, थ्री और टू को ऐड करेंगे तो फाइव और एक कैरी कितना हो गया? सिक्स, और दो को एज ए हम क्या कर देंगे, लिख देंगे। यानी कैरी जब भी आएगा वो क्या होगा, ऐड होगा। जैसे देखो इसको हमें लिखना हो तो क्या वन, इन दोनों को ऐड कर दिया कितना हो गया सेवन, इन दोनों को ऐड कर दिया कितना हो गया seven plus six thirteen, one carry, seven plus, अब देखो इन दोनों को ऐड कर दिए ट्वेल्व, वन कैरी थर्टीन, फिर वन इसकी कैरी थर्टीन की one carry, five plus four कितना हो गया नाइन, वन कैरी कितना हो गया टेन, और वन कैरी इसका भी ऑलरेडी फोर को एज ए लिख देते बट वन कैरी है इसीलिए कितना हो जाएगा फाइव। देखो सिंपल सा कितना इजीली tricks है, वन, ठीक है, सेवन वन कितना हो गया एट, देखो नाइन और सेवन कितना हो गया सिक्सटीन के नाइन सेवन को ऐड करेंगे तो सिक्सटीन, वन कैरी, इन दोनों को ऐड करेंगे nine plus two eleven, one carry कितना हो जाएगा ट्वेल्व, अब वन कैरी इसका भी हो गया ट्वेल्व का, अब टू और वन कैरी जो है वो ऐड होगा थ्री हो जाएगा। देखो अभी इतने बड़े नंबर को हम इतनी आसानी से आसानी से देखो लिख देंगे सिक्स कितना हो गया इलेवन, वन कैरी नाइन और एक कितना हो गया टेन, वन कैरी, इन दोनों को ऐड करेंगे सेवन और वन कैरी कितना हो जाएगा एट, ठीक है, इन दोनों को ऐड करेंगे कितना हो गया फाइव, इन दोनों को ऐड कर दिए कितना हो गया थ्री, और कोई कैरी नहीं है तो लास्ट वाले को हम क्या एज ए लिख देते हैं। देखो अभी इनको मल्टीप्लाई करना हो तो देखो कैसे लिखेंगे थ्री, ठीक है, फोर प्लस थ्री कितना हो गया सेवन, इन दोनों को ऐड कर दिए कितना हो गया इलेवन, वन क्या हो गया इसका कैरी, सात तीन दस, और इसका एक और कैरी है, ठीक है, ये इलेवन, इसका कैरी कितना हो गया वन, ठीक है, आठ तीन ग्यारह, वन कैरी कितना हो गया ट्वेल्व, वन और इसका कैरी कितना हो गया वन, और एट और वन कैरी कितना हो जाएगा नाइन। तो हम इस तरह से किसी भी एनी नंबर को, जैसे देखो हम कोई भी नंबर ले लेते हैं रैंडमली, देखो जैसे two three six seven eight multiply by eleven, देखो हम कितनी इजीली कर सकते हैं। देखो एट को हमने क्या बोला था एज ए लिख दो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो कितना हो गया आठ सात आठ सात कितना हो गया पंद्रह, वन कैरी, सात छह तेरह, एक कैरी कितना हुआ ऐड चौदह, छह तीन नौ, नौ एक कैरी, इसका भी कैरी नौ एक दस, ठीक है, और तीन दो पांच एक कैरी कितना हो गया छह, और ठीक है, और दो को कोई कैरी नहीं है तो एज ए लिख देंगे। तो इस तरह से जैसे फॉर एग्जांपल देखो three two nine six four multiply eleven करना हो तो ठीक है, अब देखो इसको मल्टीप्लाई करना हो तो मैंने अभी बोला था कि फोर को एज ए लिख दो, ठीक है, इन दोनों को ऐड कर दो कितना हो गया टेन, ठीक है, carry one, nine six fifteen, one carry sixteen, ठीक है, नौ दो ग्यारह, ग्यारह एक कैरी कितना हो गया बारह, ठीक है, इसका भी कैरी और इसका भी carry, three two five, one carry कितना हो गया सिक्स, और थ्री को एज ए सीट लिख देंगे। अगर कैरी होता तो ऐड करते, अदरवाइज नहीं, यानी कैरी का मतलब होता है ऐड करना, अदरवाइज कैरी नहीं है तो हम एज ए सीट ऐड करते चले जाएंगे और लास्ट वाले डिजिट को और फर्स्ट वाले डिजिट को ऐसे लिख देंगे। तो ये था आज का सिंपल tricks. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को, ताकि आपको ऐसे ही मैं वीडियो लाते रहूं। Thank you, bye bye.